दोस्तो आज हम आपको इस वीडियो में आवला खाने से होने वाले फाइदे के बारे में बताएंगे खाने पीने की जब बात आती है तो मौसम का अहम रोल होता है जैसे अक्सर लोग इस बात को लेकर दुबदा में रहते हैं कि सर्दियों के मौसम में काउन सी चीजे खाने चाहिए या गर्मियों के मौसम में जो चीजे वे फीट रहने के लिए खाते आ रहे हैं क्या ठंड में उनका सेवन छोड़ देना चाहिए आउले के बारे में जोदातोर लोग सुचते हैं कि ठंड में आउला खाना चाहिए या नहीं लेकिन आईरवेद के अनुसार ठंड के मौसम में आउले का सेवन कई बिमारियों से बचाता है आउला जी से इंडियन गुसबेरी भी कहा जाता है यह हमारे स्वास्त के लिए बेहत फायदे मंद होता है बिटामिन सी फाइबर के अलावा आउले में एंटी आक्सिडेंटर्स और एंटी इंफिनमेटरी गुट पाया जाते हैं सरदियों में बहुत से लोग कबजी की समस्चा से परिसान दाते हैं आउले में फाइबर की भरपूर मात्रा होने के कारण यह पाचन संबंदी समस्चाओं को दूर करने में मदद करता है इसके अलावा यह थाइराइट आँखों की रोजनी में सुधार और वजन को कम करने में भी मददगार होता है तो आईए जानते हैं इसके स्वास्तलाप के बारे में अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें और बेल आइकन को दबा कर आल नोटिपिकेशन जरूर आन करें इसके आलामा आवला सरीर में इम्मिनिटी यानि रोग प्रत्रोग छंता को बढ़ाने में भी मदद करता है आवला खाने का सबसे अच्छा समय सुबह में होता है यह सरीर के अत्रिक विशाथ पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है नमबर दो इसक्रीन की खुबसूरती बनाये रखने के लिए बिटामिन सी की अहम भूंका होती है बिटामिन सी की सेवन से इसक्रीन टाइट रहती है और जूरिया नहीं पड़ती है इस्क्रीन में glow बना राता है जिसके लिए आप चाहें तो दही में आवले के powder को मिला कर चेहरे पर लगा सकते हैं अगर आपकी परिवार में किशी को हिर्दय संबंदी समस्या है तो आप समझ सकते हैं कि सर्दियों का मौसम उनके लिए कितना खतरनाक होता है आवला हिर्दय की मानस्पेशियों को मजबूत करने का काम करता है इससे पूरे सरीर में रक्त का संचार अधिक प्रभावित तरीके से होता है यह सरीर में अत्रिक कलिस्ट्राल को बढ़ने से रोकता है साथ ही आवला पाउडर में मौझूद क्रोमियन धमिनियों को एथरोलेसिस या फ्लाक को बनने की संभावना को कम कर सकता है इससे स्ट्रोक और हार्ट अटैक की संभावना कम होती है नमबर चार आवला का जूस लीवर की सकति को बढ़ाने का एक सांदार तरीका है और साथ ही आवला लीवर को उवारने की छंता रखता है जैसे की कुरसेटिन, गैलिक एसिट, कोरील, लागिन और एली गैजिज एसिट मुक्त कड़ों को नस्ट करके शरीर को डिटाक्सिफाई करने में मदद कर सकता है नमबर पांच, आवले में बिटामिन और खनीज का सबसे अच्छा स्रोत है जो मस्तिक के लिए बेहन मात्ते पूंड होता है आवला रक्त में आईरन की अधिग मात्तरा होती है जो मस्तिक को आसीजन प्रदान करता है